दोस्तों सामने आप देख रहे हो deshuttering का काम चल रहा है और इसी में एक क्वेश्चन निकल के आता है कि जब सर्दियां आ जाती हैं, देखो अभी सर्दियां आ गई हैं, नवंबर दिसंबर का महीना चल रहा है और इस समय deshuttering जो आपको करनी होती है, स्ट्रिपिंग टाइम या शटरिंग खोलने का टाइम क्या रख होना चाहिए। जितनी भी आपकी स्लैब है, जहां आपकी सीढ़ी है, कैंटिलीवर बीम है, तो उसकी क्या deshuttering time होना चाहिए, क्योंकि विंटर समर में तो कोई दिक्कत नहीं होता, गर्मियों में जो पीरियड रहता है उससे भी जल्दी खोल सकते हैं क्योंकि काफ़ी गर्मी होती है, जो हाइड्रेशन प्रोसेस या पानी जो चाहिए वो हो गया होता है पूरा। लेकिन इस समय टेम्परेचर है, रात को टेम्परेचर हो जाता है 12-13 डिग्री, नॉर्थ में तो बुरी हालत है, मतलब रात को 8-9 डिग्री इवन 5-6 डिग्री टेम्परेचर चला जाता है। और जब 15 से 16 टेम्परेचर से नीचे टेम्परेचर आता है और उस टाइम काफ़ी दिक्कत आती है। तो आपको क्यूरिंग कितने दिन करनी है और deshuttering कितने दिन करनी है, वो सब चीज़ें इस वीडियो में बताने वाला हूँ। देखो IS code क्या कहता है, मैं IS code के हिसाब से बताऊंगा, थोड़ा प्रैक्टिकली चीज़ें भी मैं रिलेट करूंगा। एक क्वेश्चन मेरे से पूछा गया था कि सर एक दिन में स्ट्रेंथ 16% है, तीन दिन में स्ट्रेंथ 40% है, सात दिन में पैंसठ परसेंट, चौदह दिन में 90 और 28 दिन में 99% होता है, और एक दिन में 16% स्ट्रेंथ है तो उसके बाद हम deshuttering कैसे कर सकते हैं, ये क्वेश्चन भी पूछा गया था, इसका भी मैं आंसर आज आपको देने वाला हूं। देखो इस चीज़ को मैं सिंपल तरीके से आपको समझाता हूँ। IS code हमें क्या कहता है, मैं आपको समर का भी बताता जाऊंगा, साथ में विंटर का भी, उसमें से आपको विंटर का निकल जाएगा, आइडिया लग जाएगा कि समर में क्या करते थे, विंटर में क्या होगा। सबसे पहली चीज़ हमारी जो कॉलम होता है, जो बीम है, जहाँ हमारी जो भी साइड है, कोई वर्टिकल पड़दी है तो लिफ्ट की पड़ती है, तो ये क्या होता है, वर्टिकल जो भी शटरिंग हमारी होती है ना, वो हम गर्मियों में वो हम निकाल देते हैं सत्रह घंटे से चौबीस घंटे के बाद। कितना, सत्रह घंटे से चौबीस घंटे के बाद हम उसकी deshuttering कर देते हैं, कोई दिक्कत नहीं आती है, उसको आराम से निकाल देते हैं, कोई हमें दिक्कत नहीं आएगी। लेकिन गर विंटर में देखो टेम्परेचर इस समय काफ़ी ज़्यादा डाउन है आपका, रात को तो टेम्परेचर तेरह डिग्री, बारह डिग्री, चौदह डिग्री हर जगह इस समय हो ही गया। लेकिन उसमें जो हाइड्रेशन प्रोसेस हमारे को जितनी हीट चाहिए होती है थोड़ी बहुत, तो वो थोड़ी स्लो हो जाती है, तो इस समय हमें ज़्यादा टाइम चाहिए होता है। तो आपको विंटर में जो deshuttering करनी है वर्टिकल साइड्स की, वो करनी है चौबीस घंटे से लेकर अड़तालीस घंटे तक, मतलब चौबीस घंटे तो मिनिमम उसको रखना ही रखना है, उसके बाद deshuttering करनी है। अगर पहले कर दोगे तो Cracks आने के चांसेस हो जाते हैं, इतने बड़े बड़े Cracks नहीं आते हैं, लेकिन छोटे छोटे Cracks, वो बाद में जब लोड उसमें आता है वो Cracks बड़े होते हैं और आपका स्ट्रक्चर फेल होने के कगार पे आ जाता है। तो ये चीज़ ध्यान देनी है। फिर हम इसमें मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ आती है जो हमारी बीम होता है, ठीक है। बीम का मैं आपको बताता हूं कि क्या आपको ध्यान देना है। देखो बीम हमारे दो किस्म के हो गए, एक तो छोटा बीम होगा जिसकी स्पैन अगर लगा लो हमारा है कितना, चार मीटर तक, मतलब अगर चार साढ़े चार मीटर हमारा स्पैन है तो आपको उसकी deshuttering, विंटर का सीधा आता हूं क्योंकि दोनों समर विंटर करूंगा आप कंफ्यूज हो जाओगे, तो सीधा विंटर का मैं बताता हूं आपको। उसकी जो साढ़े चार तक बीम है, साढ़े चार मीटर तक, उसका चौदह दिन बाद आपको क्या करना है, उसकी जो बॉटम होता है, जो बॉटम है प्लाई का बना है या प्लेट है, वो आपको चौदह दिन बाद निकाल देना है। फोर्टीन डेज बाद उसका बॉटम निकाल दो और फिर जैसे बॉटम निकालोगे तभी के तभी आप उसके प्रॉप्स लगा दो। टेका हो गया, बल्ली हो गया, हर एक मीटर पे आपको वो बल्ली लगा देनी है। वो बल्ली आपको कब खोलनी है? वो बल्ली खोलनी है आपको कितने दिन बाद? अट्ठाईस दिन बाद। कितने? अट्ठाईस दिन बाद। फिर जो हमारा स्पैन अगर है साढ़े चार मीटर से ज़्यादा, तो उसका जो आपको बॉटम निकालना है वो 21 दिन बाद निकालना है। कितना? 21 दिन बाद। काफ़ी लोग आप कहेंगे कि सतारह अठारह डेज बाद निकाल सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन 21 दिन रखो, कोई कुछ में नहीं होगा, नहीं तो सेटलमेंट क्रैक्स आएंगे। मतलब स्पैन हमारा बड़ा होता है तो लोग क्या करते हैं, जैसे हमारी शटरिंग हो जाती है ऊपर के चले जाते हैं, कोई चार दीवारी कर रहे हैं या डुप्लेक्स कर रहे हैं तो ऊपर का काम शुरू कर देते हैं, रेत, बजरी, ब्रिक, लोहा, सब चीज़ें रखने लग पड़ते हैं। डेड लोड बढ़ जाता है। एक तो स्लैब का खुद का सेल्फ डेड लोड होगा, ऊपर डेड लोड और आ जाएगा, तो उससे जो क्रैक्स है, सेटलमेंट क्रैक्स, आपके डिफ्लेक्शन शो करने लग पड़ेगा बीम। तो ये चीज़ आपको ध्यान देनी ही देनी है, ठीक है। हमें बीम का पता चल गया। फिर हम आते हैं स्लैब पे। जो हमारी स्लैब होती है ना, उसकी अगर उसका जो स्पान है, छोटे छोटे स्पान हमारे होते हैं, तो आपको उसके स्पान जो खोलना है वो उसको खोलना है पंद्रह दिन बाद, पंद्रह से सोलह दिन बाद उसका स्पान खोलना है अगर छोटे स्पान है, और उसमें फिर प्रॉप्स लगा देनी है आपको, और वो प्रॉप्स खोलनी है आपको इक्कीस से अट्ठाईस दिन बाद, ठीक है, बल्ली लगा देनी है। अगर स्पान है बड़ा तो उसकी हमें जो बॉटम खोलना है वो 21 दिन बाद खोलना है, फिर हमने प्रॉप्स लगा देनी है और प्रॉप्स खोलनी है 28 दिन बाद। तो ये चीज़ें अगर ध्यान रखनी है आपको। फिर हम आते हैं सीढ़ी पे। तो सीढ़ी में आपको क्या करना है, सीढ़ी पे आपको जो डी शटरिंग है वो 21 दिन बाद शुरू करनी है। कितने? 21 डेज बाद। और प्रॉपर पॉसिबल हो जो उसकी लैंडिंग है या एक दो जगह फिर बल्ली प्रोवाइड कर दो 21 दिन बाद उसकी डी शटरिंग करके, ठीक है, बल्ली प्रोवाइड कर दो, वो अट्ठाईस दिन बाद निकाल देना। मेन ध्यान किसका देना है आपको, वो ध्यान देना है आपको जो कैंटिलीवर बीम है या आर्च है, तो कैंटिलीवर और आर्च, बीम और आर्च में आपको 21 से 28 दिन लेने हैं। कितने? 21 से 28 दिन लो आ, उसके सॉफिट निकालने में, बाकी बल्ली लगा दो। देखो पाँच से छः दिन में कुछ फर्क नहीं पड़ने वाला, ज़्यादा खर्चा नहीं होगा। ज़्यादा शटरिंग अगर किराए पे ली होगी थोड़ा बहुत फर्क पड़ता है, लेकिन आपको वो फर्क पड़ने देना है, क्योंकि विंटर में चांसेस रहते हैं क्रैक्स के, क्योंकि हाइड्रेशन प्रोसेस स्लो हो जाता है, स्ट्रेंथ धीरे धीरे पकड़ता है कंक्रीट। जैसे हम बात करें जो हमारा कंक्रीट होता है वो एक दिन में 16% स्ट्रेंथ पकड़ जाते हैं, 16%, और तीन दिन में वो पकड़ता है 40% स्ट्रेंथ, सात दिन में वो पकड़ता है पैंसठ परसेंट स्ट्रेंथ, चौदह दिन में वो पकड़ता है नब्बे परसेंट स्ट्रेंथ, और अट्ठाईस दिन में वो पकड़ता है 99%। तो अगर आप तीन या चार सात दिन पे देखो चालीस परसेंट स्ट्रेंथ और पैंसठ परसेंट स्ट्रेंथ कुछ नहीं है, आधी स्ट्रेंथ है, तो इतनी जल्दी ये रिस्क लेना अच्छा नहीं रहता है। कैंटिलीवर बीम में आपको क्या करना है, कैंटिलीवर बीम में जब आप डी शटरिंग करने जाओगे, मैं आपको थ्योरेटिकल वो समझाता हूँ, उसमें ध्यान क्या देना है आपको।
देखो इसमें क्या होता है, हमारा कैंटिलीवर बीम जो है, ये है हमारा कैंटिलीवर बीम, मैं समझ लेता हूँ ऐसे कुछ हमने बनाया है कैंटिलीवर बीम, और आपको हमेशा टैपर्ड कैंटिलीवर बीम देना है, ऐसे कभी नहीं देना। मैंने बताया ये शेप गलत है, ये शेप दो, इसमें ये डेड लोड बनता है, कोई फाइन नहीं। तो इसमें हमारी जो शटरिंग होगी कुछ ऐसी, इसके नीचे मैं शटरिंग बना देता हूँ। ये शटरिंग की हुई है, ये हमने मतलब बल्ली लगाई हुई है, ये एक, दो और तीन, ये हमारी बल्लियाँ लगी हुई हैं इसको। तो हमें इसको कितने दिन बाद खोलना है, इसको हमने खोलना है 21 दिन बाद, 21 डेज। बाकी डिपेंड होता है कितना लंबा आपका है उस लिए 21 दिन बाद खोलना है जब हमें, तो हमें कभी भी ऐसी बल्ली नहीं खोलनी है, मतलब ये हमने निकाल दी बल्ली, फिर ये बल्ली निकाल दी, तो फिर हम ये निकाल, ऐसा एक गलत प्रोसेस होता है। आपको आपको करना क्या है, सबसे पहले यहाँ से ये बल्ली निकालनी है, फिर ये बल्ली निकालनी है और फिर ये बल्ली निकालनी है। अगर इधर से जाओगे तो ये बन जाएगा सिंपली सपोर्टेड बीम। देखो इसका टेंशन जोन है ऊपर, टेंशन ये है, कंप्रेशन जोन है नीचे। तो अगर आप ये दो बल्ली निकाल दोगे, इसको इधर रहने दोगे, इसको, ये तो सिंपली सपोर्टेड बीम बन गया, ठीक है। तो सिंपली सपोर्टेड बीम है नहीं क्योंकि टेंशन सरिया हमारा ज़्यादा पड़ा है ऊपर में। और मैंने काफ़ी जगह क्या देखा है, लोग क्या करते हैं, ये हमारा कैंटिलीवर बीम जो है ना, अगर ये कैंटिलीवर बीम है, लोग यहाँ तो हमारी दीवार किस में से निकला होगा, स्लैब या कॉलम में, तो यहाँ रहने देते हैं बल्ली कि इसे सपोर्ट दे रहे हो। ये सपोर्ट नहीं दे रहे हो आप, ये इसको फेल करने का पूरा पूरा वो बना के रखा है इंतजाम हमने। तो ये ऐसे ऐसे यहाँ लोड पड़ेगा तो यहाँ से ये फेल हो जाएगा, क्रैक्स आना स्टार्ट हो जाएंगे। आपको हमेशा अगर बल्ली रखनी भी है ना तो यहाँ रखो, यहाँ रखो, यहाँ मत रखो, ये चीज़ ध्यान देना। और 21 दिन बाद जब शटरिंग इसकी ये ये निकाल दोगे बॉटम, तो फिर उसके बाद बल्ली लगा दो इसमें ऐसे ऐसे, ठीक है, ये चीज़ ध्यान देनी होती है। और जो क्वेश्चन था कि सर स्ट्रेंथ तो हमारी एक से एक दिन में सोलह परसेंट है, तीन दिन में चालीस परसेंट है, और फिर हम एक दिन में मतलब चौबीस घंटे बाद कॉलम की शटरिंग कर रहे हैं, तो स्ट्रेंथ पे deshuttering कैसे कर सकते हैं। देखो deshuttering कर रहे हो आप, उसमें स्ट्रेंथ का कोई लेना देना नहीं है। उसमें यह है कि कंक्रीट हमारा उसका सेटिंग टाइम देखना है, ठीक है। उसका सेटिंग टाइम है हमारा थर्टी मिनट में इनिशियल स्टार्ट हो जाता है और दस घंटे बाद उसका फाइनल सेटिंग टाइम लमसम हो जाता है। और सर्दियों में लगा लो पंद्रह सोलह घंटे लेगा, इसलिए सर्दियों में हम क्या करते हैं चौबीस घंटे तक उसकी deshuttering नहीं करते। और जो लोड स्ट्रेंथ का लेना देना है वो उस पर लोड डालने का है कि कॉलम पे आप अगर तीसरे मतलब तीसरे दिन लोड डाल दोगे उसमें चालीस परसेंट स्ट्रेंथ आई होगी, जब उस पर तीसरे दिन लोड डाल दिया तो वो फेलियर होने के चांसेस बढ़ जाते हैं। तो हम लोड, इस पे मैं वीडियो लाऊंगा जिसमें मैं बताऊंगा कि आपको जो स्लैब होती है वो कितने दिन बाद हमें कॉलम पे डालनी होती है। तो इस पे जो जो वीडियो लोग चाहते हैं वो ज़रूर कमेंट करना। जितने अगर तीस कमेंट हुए तो मैं पक्का वीडियो कल ही ले आऊँगा कि आपको कितने दिन बाद कॉलम पे लोड डालना होता है और क्या हमारा स्केड्यूल रहता है। अगर हज़ार स्क्वायर फीट का घर है, सोलह कॉलम है, कितने दिन में हम उसको पूरा स्केड्यूल बताऊंगा कैसे कैसे आप घर का स्केड्यूल कर सकते हो। वो वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट रहेगी किसी कॉन्ट्रैक्टर या फ्रेशर के लिए। कमेंट जरूर करना और दोस्तों के साथ शेयर करो। आई होप आपको आइडिया लग गया होगा कि क्या बताने वाला था। Thank you guys.